दोस्तों welcome back to our wake up YouTube channel. दोस्तों आज हम आपके लिए बहुत ही बढ़िया कंटेंट लाए हैं retirement benefits. दोस्तों बहुत से लोगों के कमेंट्स, मैसेजेस, ईमेल आ रहे हैं कि retirement benefit पे एक अच्छी कंटेंट वाली वीडियो बनाई जाए। और जो बंदे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, IP, accountant, double AO, group B, इन लोगों के लिए भी ये वीडियो बहुत ही लाभदायक होने वाली है। पूरे एग्जाम्पल के साथ हम यहाँ पे आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाले हैं। ये बहुत ही डिफिकल्ट टॉपिक है। आप अगर गैजेट और रूलिंग पढ़ते बैठोगे तो आपके दो तीन दिन तो ऐसे ही जाएंगे, पर आपको उसमें ज़्यादा एम्बिग्यूटी आपकी क्लियर नहीं होने वाली है। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहे। हम पॉइंट टू पॉइंट इस डिफिकल्ट चैप्टर को हम सिंप्लीफाई करके आपके लिए यहाँ पे लाए हैं। सो, दोस्तों मेरा आपसे निवेदन पहला ये रहेगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। अगली बार हम आपके लिए और ही और भी बढ़िया कंटेंट आपके लिए लाए। तो दोस्तों ये जो मॉनेटरी बेनिफिट है रिटायर होने पे मिलते हैं, ये उन लोगों के लिए है जो बंदे 31 दिसंबर 2003 से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस में ज्वाइन हुए हैं। ये ओल्ड pension स्कीम है, ये न्यू pension स्कीम नहीं है, उनके लिए है एनपीएस। बहुत से लोग कहते हैं कि एनपीएस और ओल्ड pension स्कीम के कंपैरिजन में एक वीडियो बनाई जाए। दोस्तों मैं यहाँ पे बता दूंगा कि एनपीएस किसी भी प्रकार से ओल्ड pension स्कीम का मुकाबला नहीं कर सकती। उनका स्ट्रक्चर बहुत ही अलग है, इसका स्ट्रक्चर बहुत ही अलग है। ये ओल्ड pension स्कीम सबसे लाभदायक है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए। तो आप ये वीडियो अंत तक देख लेंगे तो उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि इसमें क्या-क्या ला, लाभ हमको मिलने वाले हैं। तो ये छह मॉनेटरी बेनिफिट हैं। पहला मॉनेटरी बेनिफिट तो सभी लोगों को पता होता है, pension. Pension कितनी मिलेगी? बेसिक पे के 50%। पर इसके आगे क्या है, इसके आगे के जो पॉइंट्स है ये बहुत सारे एम्प्लॉयज को पता नहीं होता। Family pension क्या है? Family pension में दो प्रकार होते हैं, enhanced and normal family pension. ये किन लोगों को मिलती है? Commutation ऑफ pension क्या होती है? DCRG क्या है? DCRG मतलब क्या है? Death cum retirement gratuity. Leave encashment क्या है? लीव Encashment में कितना पैसा मिलेगा? CGEGIS saving fund क्या होता है, इसमें कितना पैसा मिलेगा? तो पॉइंट वाइज हम एक एक टॉपिक को क्लियर करेंगे। तो पहला हमारा पॉइंट है pension. Pension कैलकुलेशन, जो आपका लास्ट बेसिक होता है, लास्ट बेसिक पे उसके ऊपर आपको pension मिलती है। ये सभी को पता होता है, इसमें ऐसा कुछ लॉजिक लगाने वाले की चीज नहीं है। पर इसमें हम थोड़ा डीप में जाएंगे। आपकी जो लास्ट सैलरी होती है उसका बेसिक पे, बेसिक, बेसिक पे आप पकड़ लीजिए, लास्ट मान लीजिए लास्ट बेसिक पे साठ हजार है एक उदाहरण के तौर पर, उसका फिफ्टी परसेंट, उसका फिफ्टी परसेंट कितना होता है? थर्टी थाउजेंड, ये आपकी pension होने वाली है। और उसके ऊपर क्या मिलेगा आपको? डीआर। आप अगर सर्विस में होते तो आपको क्या मिलता है? डीए, डियरनेस अलाउंस। उसी तरह सेम मिलता है रिटायर होने के बाद बेसिक पे पे आपको डीआर मिलता है, डियरनेस रिलीफ। आज की डेट में मान लीजिए एक सात दो हजार बाईस को थर्टी फोर परसेंट डीआर है, तो ये pension इस बंदे को कितनी मिल रही है जिसका basic at the time of retirement साठ हजार रुपए है, तो उसको pension बैठ रही है चालीस हजार दो सौ विदाउट Commutation. Commutation मतलब क्या होता है? pension को बेचना। मैक्सिमम आप फोर्टी परसेंट Commutation कर सकते हो, तो सभी लोगों को करना ही चाहिए Commutation. ये चालीस हजार कुछ काम के नहीं है, थोड़ी आपकी pension कम हो जाएगी। सेवेंटी फाइव के बाद आपको ये भी रिस्टोर होने वाली है, तो ये विदाउट Commutation है। Commutation के बाद कितनी मिलेगी इसके बारे में भी हम आगे देख लेते हैं। Pension आफ्टर Commutation, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, Pension आफ्टर Commutation. हमने अभी जान लिया था Commutation के बारे में क्या है। By selling maximum forty percent pension, आप मैक्सिमम फोर्टी परसेंट आपकी pension बेच सकते हैं। Pension बेचना इसको आम भाषा में बोला जाता है। कितने साल तक? फिफ्टीन ईयर्स तक। आपकी पंद्रह साल की pension आप ऑलरेडी इन एडवांस बेच देते हैं, मतलब एडवांस में आप लेते हैं। तो जनरली फिफ्टी, फिफ्टीन ईयर मतलब क्या होता है, साठ प्लस पंद्रह मतलब सेवेंटी फाइव। जब आपकी एज हो जाएगी आपकी pension रिस्टोर हो जाएगी ओरिजिनल pension की तरह। ओके, तो Commutation का कैलकुलेशन कैसा होता है, Commutation के बाद मुझे कितना पैसा मिलेगा? तो मान लीजिए आपका लास्ट बेसिक पे है साठ हजार रुपये, उदाहरण के तौर पे आपका साठ हजार बेसिक पे है, तो pension कितनी बैठेगी आपको? तीस हजार रुपये, fifty percent of basic pay, last basic pay. तो उसमें से आप चालीस परसेंट बेचेंगे इस अमाउंट पे, तीस हजार पे चालीस परसेंट, ना कि इस अमाउंट की। यहाँ पे बहुत सारे लोग गलती कर बैठते हैं कि ये साठ हजार के चालीस परसेंट बेच देते हैं, ऐसा नहीं होता दोस्तों। Pension जो आपको नई pension अलॉट हुई है उसका फोर्टी परसेंट, तीस हजार का फोर्टी परसेंट होता है बारह हजार रुपये। अब तीस हजार में से बारह हजार निकाल दिए तो ये आपका न्यू बेसिक पे मतलब बेसिक Pension आफ्टर Commutation हो जाएगी अठारह हजार रुपये। और उसके ऊपर डीआर, आज की डेट में डीआर है चौंतीस परसेंट। आपको आफ्टर Commutation कितना मिल रहा है? चौबीस हजार एक सौ बीस रुपये।
ये up to age of 75, मतलब डीआर तो बढ़ते रहता है, वो वक्त के साथ बदलेगा या अमाउंट भी बढ़ेगा, पर आपका जो बेसिक है वो नहीं बदलेगा। अगर पे कमीशन लग गया तो भी आपका बेसिक बदलने वाला है retirement के बाद, उसके सिवा आपका बेसिक नहीं बदलता। तो यहाँ पे देखते हैं हम विदाउट Commutation चालीस हज़ार दो सौ मिल रही थी, आफ्टर Commutation चौबीस हज़ार एक सौ बीस मिल रही है, मतलब लगभग सोलह हज़ार रुपये का आपको यहाँ पे घाटा हो रहा है। पर ये घाटा आपको नहीं होता एक्चुअली, आपको इसके अगेंस्ट पैसा मिलता है। Commutation के अगेंस्ट आपको कितना पैसा मिलेगा, जो भी आपको पैसा मिलेगा आप उसको सीनियर सिटीजन या फाइव ईयर टीडी में डाल सकते हो और आप उससे पैसा अधिक बना सकते हैं। तो Commutation वैल्यू कितनी होगी, नेक्स्ट टॉपिक हमारा यही है कि मेरी pension तो कम हो रही है बाबा सोलह हज़ार रुपये से, मैंने एडवांस में तो फोर्टी परसेंट कम करवा दी, इसका मुझे क्या फ़ायदा है। तो Commutation वैल्यू कितना मिलेगा मुझे, इसको हम पूरी तरह से जान लेते हैं। ये जो Commutation फैक्टर है ये जो बाय डिफॉल्ट रहता है, जैसे मान लीजिए अभी सेवन पे कमीशन था, उसमें जो हमारा जो ओल्ड बेसिक था उसको क्या किया था, टू पॉइंट फाइव सेवन से मल्टीप्लाई किया था और नए बेसिक पे पे हमको सेट किया था। ये जो वैल्यू रहती है ना, ये पे मैट्रिक हिसाब से डिफॉल्ट रेट रहती है, इसमें कोई लॉजिक लगाने वाली बात नहीं है। उसी तरह Commutation फैक्टर भी रहता है, वो हर पे कमीशन पे सेट किया जाता है। ये बाय डिफॉल्ट कितना है, eight point one nine four. तो ये किस एज पे मिलता है, सिक्सटी वन ईयर। आपकी एज अगर सिक्सटी वन ईयर है, VRS में अलग अलग Commutation आएगा और सुपर एनुएशन में सिक्सटी वन ही इसको पकड़ेंगे, तो आपका Commutation फैक्टर रहेगा one point one nine four. Commutation formula देखते हैं दोस्तों, जो आपकी फोर्टी परसेंट pension है, फोर्टी परसेंट ऑफ pension है, pension आपकी कितनी है तीस हजार, उसका जो चालीस परसेंट आप बेच देने वाले हो, मतलब क्या हुआ बारह हजार रुपये जो आपकी कम्यूटेड pension वैल्यू है, उसको हम बारह से मल्टीप्लाई करेंगे और बारह को भी फिर Commutation फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारी जो आने वाली वैल्यू है वो हमारी एडवांस में मिलने वाली हमें Commutation वैल्यू है, Commutation benefits है। ग्यारह लाख सेवेंटी नाइन थाउजेंड आपको यहाँ पे लगभग पैसा मिलने वाला है। तो ये आप सीनियर सिटीजन में फाइव ईयर टीडी में डालते थे, एडवांस में आप pension बेच रहे हो। Commutation का मतलब होता है pension बेचना, आपको ये एडवांस में ही पैसा मिलने वाला है। यहाँ पे आपकी सोलह हजार रुपये से लगभग सैलरी कम हो जाएगी, पर इसके अगेंस्ट आपको ग्यारह लाख सेवेंटी नाइन थाउजेंड यहाँ पे आपको पैसा मिलेगा। ये फॉर्मूला आप याद कीजिए या लिख लीजिए या इस वीडियो को बार-बार देख लीजिए, आपको बाद में दिक्कत नहीं आने वाली है।
Next point, family pension. Family pension दो तरह की होती है। हमने पहले वीडियो, पहले स्लाइड में बता दिया था कि family pension दो तरह की होती है, बहुत से लोगों को नहीं पता होता है। enhanced family pension बढ़ाई गई, एनहेंस्ड मतलब क्या है, इंक्रीज, बढ़ाई गई family pension और नॉर्मल family pension, इन दोनों में अंतर क्या है दोस्तों? मान लीजिए family pension तो पहले कब अलाउड होती है, जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है अगर उसकी डेथ हो जाती है किसी कारणवश आफ्टर retirement या, या इन सर्विस अगर डेथ होती है तो उसको भी family pension उसकी फैमिली वालों को मिलती है। तो हम retirement का देख रहे हैं तो retirement के बारे में हम इसको बताएंगे। मान लीजिए अगर किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की डेथ 61 में हो जाती है या 65 में हो जाती है तो उसके फैमिली को enhanced family pension कब तक मिलेगी? ये 61 से लेकर 67 मतलब 7 साल के लिए मिलती है सिर्फ। अचानक किसी फैमिली, किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की डिमाइस होती है तो उसकी फैमिली पर मॉनेटरी बेनिफिट जो है अचानक कम ना हो जाए, इसलिए इसमें ये बढ़िया, बहुत बढ़िया प्रावधान इसमें किया गया है। अगले साल 7 सालों तक, मतलब वो डिसीज्ड एम्प्लॉय है उसकी उम्र जब 67 की हो जाती है, अजम्पशन के तौर पे कीजिए, आप उसको ऐसा मत समझिए कि वो डेथ तो हो गया, उसकी एज कैसे काउंट करेंगे। अगर वो जिंदा होता और 67 का ईयर, 67 की एज तक वो रहता तो उसको कितनी pension मिलती थी ओरिजिनल, तो वही pension उसके फैमिली मेंबर को भी मिलेगी, उसमें कोई रिडक्शन नहीं होता। आमतौर पे बहुत से लोगों को ये रहता है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को अगर 50% मिल रहा है तो उसकी फैमिली को मिलेगा 25%, मतलब किसी बंदे की अगर डेथ हो जाती है तो उसकी फैमिली को सिर्फ 25% ही मिलेगा। ये मिसकंसेप्शन है, लोगों को, बहुत से लोगों ने ये अपने दिमाग में गलत कंसेप्ट बिठा कर रखा है। तो अगले 7 साल तक, मतलब from the date of retirement, अगले 7 साल तक उसको सेम pension रहेगी। जो pension उस आदमी को है वही pension उसके फैमिली मेंबर को ही अगले 7 साल तक मिलने वाली है। उदाहरण के तौर पर हम देख लेते हैं, उसका लास्ट बेसिक पे 60,000 रुपये, तो उसकी pension कितनी बढ़ रही, 50%। enhanced family pension में उसकी फैमिली को 50% ही मिलती है, 40,200। ये जो बेसिक का जो 50 परसेंट करके उसके ऊपर DR dearness relief as on कितना? एक सात बाईस को, वो मिला के उसके फैमिली को भी चालीस हज़ार दो सौ मिलेगी। वो ज़िंदा रहता तो भी उसको इतना ही मिलने वाली थी, उस, उसके मरने के बाद उसकी फैमिली को भी उतनी ही pension मिलेगी। मतलब कोई किसी भी प्रकार का रिडक्शन अगले सात साल तक नहीं किया जाएगा। उसके बाद सात साल के बाद from the date of retirement सात साल के बाद रिडक्शन होगा। वो कितना होगा? ट्वेंटी परसेंट रिडक्शन होगा। पचास माइनस ट्वेंटी थर्टी, ये ध्यान में रखिए। ट्वेंटी फाइव परसेंट डायरेक्ट कम नहीं होगा। बहुत से लोग यहाँ कंफ्यूजन कर देते कि फिफ्टी का डायरेक्ट और कम हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। नहीं, थर्टी परसेंट नॉर्मल pension मिलती है बेसिक की। यहाँ पे लोग बहुत बड़ी गलती कर देते हैं, थर्टी परसेंट ऑफ बेसिक पे। ये चीज़ को आप ध्यान में रखिए। आपको डबल ए के एग्जाम में पूछा जाता है, अकाउंटेंट के एग्जाम में पूछा जाता है कि नॉर्मल family pension निकाली जाए। किसी बंदे का अगर साठ हजार रुपये बेसिक है तो उसकी नॉर्मल pension निकालो, तो ट्वेंटी फाइव से निकालेंगे उसका तो आंसर गलत ही आने वाला है। थर्टी परसेंट से आपको इसको निकालना होगा। मान लीजिए लास्ट बेसिक पे साठ हजार है, उसका एट्टी परसेंट कितना होता है? ये होता है अठारह हजार रुपये। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे हमने थोड़ी गलती कर दी है। साठ हजार का थर्टी परसेंट, ये टाइपिंग मिस्टेक है, थर्टी परसेंट पकड़ लीजिए इसको, थर्टी परसेंट, साठ हजार का थर्टी परसेंट कितना होगा? अठारह हजार रुपये। अठारह हजार उसके फैमिली को pension बैठेगी। उसके ऊपर जो भी डीआर है छह हजार एक सौ दो मिल रहा है, मतलब उसको pension मिल रही है उसकी फैमिली को चौबीस हजार एक सौ दो रुपये। उसकी फैमिली को रिड्यूस्ड pension कितनी मिलने वाली है? चौबीस हजार एक सौ दो रुपये सात साल के बाद। तो नेक्स्ट टॉपिक है retirement gratuity. Retirement होने के बाद सबसे बढ़िया जो पॉइंट है gratuity. gratuity मतलब बहुत सारा पैसा मिलेगा, ऐसा लोगों के दिमाग में रहता है, पर gratuity पे कितना मिलता है आप यहाँ पे खुद ही देख लीजिए। तो पहला पॉइंट क्या है? क्वालिफाइंग सर्विस। यहाँ पे क्वालिफाइंग सर्विस का विशेष ध्यान देना पड़ता है। आप अगर थर्टी फाइव ईयर, कुछ कुछ तो लोग थर्टी नाइन ईयर की भी सर्विस कर लेते हैं तो उतनी gratuity मिलेगी क्या? नहीं मिलेगी भाई। मैक्सिमम gratuity थर्टी थ्री ईयर की पकड़ी जाती है, आप कितनी भी सर्विस कर लो, थर्टी थ्री ईयर्स आपकी क्वालिफाइंग सर्विसेज के लिए काउंट की जाएगी। और मैक्सिमम gratuity अमाउंट कितना है? ट्वेंटी लाख। ट्वेंटी लाख के ऊपर भी आपका अगर कैलकुलेशन जाता है तब भी आपको मिनिमम जो है, अगर मान लीजिए आपको पच्चीस लाख रुपए आपकी gratuity बढ़ रही है तो पाँच लाख आपको छोड़ने पड़ेंगे, आपको कितना मिलेगा? ट्वेंटी लाख रुपीज ही मिलेगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए कि बेसिक पे और डीआर दोनों मिला के यहाँ पे हम gratuity का कैलकुलेशन करते हैं। इस चीज़ को बहुत सारे जो कैंडिडेट है भूल जाते हैं बेसिक में डीआर मिलाने का। तो gratuity का फॉर्मूला हमने यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखिए। पहला क्या है? Last basic pay plus DR, last basic pay plus DR into one point four into half of services. एक साल को हम छः छः महीने में बांट देंगे तो कितना होता है? दो। मतलब थर्टी थ्री इयर्स को हम कितना काउंट करेंगे? हाफ ईयरली सिक्सटी सिक्स टाइम हम उसको कैलकुलेट करेंगे, सिक्सटी सिक्स टाइम हम उसको कैलकुलेट करेंगे। ओके, और जो यहाँ पे ये वन पॉइंट फोर दिया है ये retirement के लिए ही वन पॉइंट फोर है। अगर मान लीजिए किसी बंदे की अगर इन बिटवीन सर्विस हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो उसका फॉर्मूला क्या है? बस उतना उसको वन पॉइंट टू से डिवाइड किया जाता है, मतलब उसको ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, retirement पे कम gratuity मिलती है। ओके, हाफ ऑफ सर्विस। तो यहाँ पे लास्ट बेसिक पे कितना है? साठ हजार रुपये उदाहरण के तौर पे मान लीजिए। उस पे ऊपर डीए कितना है? थर्टी फोर परसेंट, बीस हजार चार सौ। तो उसकी वैल्यू कितनी आ रही है? अस्सी हजार चार सौ उसका कैलकुलेशन हो रहा है विद डी आर। तो डी आर को हम क्या उस पूरे वैल्यू को किस कहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे? वन पॉइंट फोर इंटू, सॉरी इसको डिवाइड करना पड़ेगा, ये डिवाइडेशन का है, तो हम सिक्सटी सिक्स टाइम्स उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो उसकी जो gratuity बढ़ रही है तेरह लाख छब्बीस हजार छः सौ। मल्टीप्लाई करोगे तब भी आपको बीस हज़ार सौ ही मिलने वाले हैं, और उसको डायरेक्ट डिवाइड फोर से भी करते हो तो भी आपको उसको बीस हज़ार चार सौ ही मिलने वाला है ये अमाउंट। तो इसको हम सिक्सटी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्सटी सिक्स से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो उसकी gratuity अमाउंट कितनी रहेगी? तेरह लाख छब्बीस हज़ार छः सौ रुपये। ओके, यहाँ पे ये कंसेप्ट क्लियर हो गया। तो इस बंदे को तेरह लाख छब्बीस हज़ार छः सौ रुपये यहाँ पे gratuity के तौर पे मिलने वाले हैं।
तो दोस्तों, हमने gratuity के बारे में देखा, हमने family pension के बारे में देखा, हमने कम्यूटेड वैल्यू कितनी मिलेगी ये देखा, हमने pension आफ्टर Commutation देखा, हमने pension भी देखा। तो अब बचे हमारे दो टॉपिक। हमारे दो टॉपिक कौन से हैं? लीव Encashment और CGEGIS Saving Funds. इसमें कितना पैसा मिलेगा? दोस्तों ये वीडियो बहुत ही लंबी हो रही है, तो इस दोनों पॉइंट को हम इसी पार्ट टू में क्लियर करेंगे। जब हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तब तक आप हमारे इस वीडियो को जोरदार सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you दोस्तों।